वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
ये जो वीडियो आपको मिलने जा रहा है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भाई, बहुत ही ज़्यादा है। इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अब आप जो पेपर देने जा रहे हैं, चाहे RO ARO का पेपर है, चाहे UP PCS का पेपर होगा मार्च में, या फिर BEO का पेपर होगा, या फिर अभी रिसेंटली होने वाला है यूपी पुलिस का पेपर, या यूपी डबल एस सी का कोई भी एग्जाम देने आप जाओगे, तो इस वीडियो को देख करके जाना, यहाँ से पेपर में सवाल आएगा ही आएगा। यूपी का कोई सा भी एग्जाम है, ठीक है, तो फिर आपको इसको जरूर देखना चाहिए, इसको अच्छे से देख लो, समझ लो, पूरा एक्सप्लेन किया गया है, इससे एक सवाल जरूर आएगा। नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। आज का जो टॉपिक है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हर उस एग्ज़ाम के लिए जो आप अभी देने जाएंगे आने वाले समय में, चाहे वो UP PCS 2024 हो, ठीक है, या फिर वो RO ARO हो, या फिर BEO हो, या फिर यूपी ट्रिपल एस सी हो, और एक एग्ज़ाम और होने वाला है वो है यूपी पुलिस। तो यूपी पुलिस के एग्ज़ाम के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इसमें हम जो टॉपिक आज डिस्कस करेंगे वो टॉपिक होगा बहुत सारी रिपोर्ट, सूचकांक, इंडेक्स और योजनाओं में यूपी का क्या रैंक है। देखिए, यूपी का कोई भी पेपर आप जब देने जाते हो तो वहां पर इस चीज़ का विशेष ध्यान रखा जाता है कि अक्सर करके करंट से ऐसे सवाल पूछे जाएं जो यूपी से जुड़े हुए हों, क्योंकि यूपी का ही पेपर है। तो ऐसे में यूपी स्पेशल के अच्छे सवाल हमें देखने को मिलते हैं। तो आज के वीडियो में हम जो बात करेंगे वो इसी बारे में होगी कि यूपी के इम्पोर्टेंट जो रैंकिंग है बहुत सारी जगहों पे वो क्या है, ठीक है। तो चलिए जल्दी से इसको शुरू करते हैं। और ये बाइलिंगुअल रहेगा, हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हिंदी इंग्लिश मत करना, ठीक है। चलिए सीधे सीधे यहाँ पर फैक्ट दिए हुए हैं, इनको सीधे सीधे पढ़ना है हमें। देखिए, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना में भारत में प्रथम स्थान उत्तर प्रदेश का है, ध्यान रखना। ये मैंने आपको बजट वाले वीडियो में भी बताया था कि रैंकिंग में अगर आप देखोगे मुद्रा रैंकिंग में यूपी का पहला स्थान है पूरे भारत में, ठीक है, मुद्रा लोन में, ठीक है। नीचे इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, आप देख सकते हो। प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत प्रदेश में 9 करोड़ खातों के साथ उत्तर प्रदेश देश में पहले नंबर पे है। प्रधानमंत्री जनधन योजना क्या है? जीरो अकाउंट पे बैल, मतलब जीरो जीरो बैलेंस पे अकाउंट खोले जाएंगे। तो उन अकाउंट को खोलने के मामले में हमने 9 करोड़ खाते खोले भाई, 9 करोड़, और इस तरीके से 9 करोड़ खातों के साथ यूपी का पहला स्थान हो गया, ठीक है, याद रखना। आगे है, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के अंतर्गत अब तक प्रदेश में 5 करोड़ चौवन लाख नामांकन के साथ उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है। यानी यूपी जो है प्रधानमंत्री जनधन योजना में भी पहले नंबर पे है और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना में भी पहले नंबर पे है। ये जो नंबर है आप इनको एक बार को छोड़ सकते हो, नंबर याद रखना इतना ज़रूरी नहीं है, लेकिन हाँ ये याद रखना बहुत ज़रूरी है कि इन योजनाओं में यूपी का पहला स्थान है, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हाँ, इसके साथ साथ एक इन्फॉर्मेशन और दे दूं, हमारे जो है पेड ग्रुप शुरू हो चुके हैं। किसके लिए? PCS के लिए, ठीक है। RO ARO के मेंस के लिए हमारा बैच शुरू हो चुका है, ठीक है। और इसके अलावा BEO, जो अपकमिंग BEO है, जिसके लिए मैं डे बाय सीरीज चला रहा हूँ इस चैनल पे, उसका भी हमने पेड ग्रुप शुरू कर दिया है। हमसे जुड़िए, अपनी एक सीट पक्की करिए, क्योंकि धुआंधार तैयारी करवाते हैं हम एससीएस में, एकदम धमाकेदार तैयारी करवाते हैं और सिलेक्शन के नज़दीक पहुंचाने में आपको पुश कर देते हैं, आपको थोड़ा धक्का लगा देते हैं। देखो मेहनत तो आप ही करनी पड़ेगी, लेकिन बस थोड़ा सा अगर हमारा सहयोग मिल जाए तो बस मज़ा ही आ जाए ज़िंदगी में। चलिए शुरू करते हैं आगे। <clears throat> PM Svanidhi <clears throat> योजना में भी भारत में यूपी का पहला स्थान है, ध्यान रखना, ठीक है। हम्म। इसके अलावा प्रधानमंत्री अटल पेंशन योजना में भारत में पहला स्थान यूपी का है। इन सभी में यूपी पहले नंबर पे है भाई। पीएम स्वनिधि योजना में पहले नंबर पे है, प्रधानमंत्री अटल पेंशन योजना में भी यूपी पहले नंबर पे है, और प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के अंतर्गत भी यूपी पहले, मतलब सॉरी पहले स्थान पर नहीं है, ये दूसरे स्थान पर है, ये ध्यान रखना। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के अंतर्गत प्रदेश में 1.9 करोड़ नामांकन के साथ यूपी दूसरे स्थान पर है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको देख लेना। 2015 में शुरू हुई थी। <clears throat> और मैं आपको बता दूं, इसमें जो पहला राज्य है ये आप मुझे कमेंट करके बताइए। यूपी तो अपना इसमें सेकंड स्टेट पे है, मतलब जो सेकंड रैंक पे है, पहले स्थान पर कौन है जरा आप मुझे कमेंट करके बताओ। <clears throat> चलो आगे देखो, उत्तर प्रदेश को डीबीटी परफॉर्मेंस रैंकिंग में दूसरा स्थान मिला है, जो राज्य द्वारा किए गए लक्षित और कुशल हस्तांतरण का जो है प्रमाण है। मैंने इसको जो है आपको बजट वाले वीडियो में भी बताया था कि डीबीटी में, डीबीटी मतलब डायरेक्ट बेनिफिशियरी ट्रांसफर होता है ये, मतलब अब क्या होता है कि जिस व्यक्ति को लाभ पहुंचाना है डायरेक्टली उसके अकाउंट में पैसा भेज देंगे हम, ये होता है डीबीटी। <clears throat> तो डीबीटी पहुंचाने के मामले में यूपी का दूसरा स्थान है पूरे भारत में, ध्यान रखना, ठीक है। लिखा हुआ है UP rank second in the DBT performance ranking, ध्यान रखना। निर्यात तत्परता सूचकांक 2022 में यूपी का सातवां स्थान है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ठीक है। हाँ, एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट प्रीपेयर्डनेस इंडेक्स 2022 में यूपी का सेवेंथ रैंक है, याद रखना। लीड्स सूचकांक में यूपी का सिक्स्थ रैंक है, ध्यान रखना। लीड्स इंडेक्स 2022 का डेटा है ये, और इसमें छठवां स्थान है, याद रखिएगा। इस, इस पीडीएफ से एक सवाल आपको मिलेगा ही मिलेगा, मैं गारंटी ले रहा हूं। बस अच्छे से इसको पढ़ लो, तैयार कर लो, एक सवाल पक्का कर लो अपना हर एग्जाम में, चाहे BEO देने जाओगे, चाहे PCS देने जाओगे, चाहे RO ARO या यूपी पुलिस, कोई भी पेपर हो। माल निर्यात 2022 में उत्तर प्रदेश का सातवां स्थान था, ध्यान रखना, ठीक है ना। हाँ, मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट में हमने जो है सातवां स्थान प्राप्त किया है पूरे भारत में, ध्यान रखना। Ease of doing business ranking में यूपी को चौदहवें स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचा दिया गया है, ठीक है। यानी यूपी जो है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का मतलब हो गया कि ऐसा स्टेट जहां पर बिजनेस करना आसान है। तो 2017 से पहले स्थिति ये थी कि यूपी का रैंक जो है चौदहवां था <clears throat> जब योगी सरकार आई उससे उस समय पे।
और अब जो है व्यापार करना उत्तर प्रदेश में आसान है, इसीलिए ease of doing business ranking में यूपी का स्थान चौदहवें से आगे बढ़ करके अब दूसरे रैंक पे पहुँच गया है। भाई ध्यान रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आज के समय में यूपी सेकंड रैंक पर है, ठीक है ना। ये देखो सेकंड रैंक है। आगे देखो, ये भी मैंने आपको बजट में बताया था, ई श्रम पोर्टल पर श्रमिकों के रजिस्ट्रेशन के मामले में यूपी का पहला स्थान है, ठीक है। उत्तर प्रदेश में करीब आठ दशमलव तीन दो करोड़ श्रमिकों का रजिस्ट्रेशन हो चुका है, जो देश में सबसे ज्यादा है, ध्यान रखना, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण और शहरी के अंतर्गत आवास निर्माण, ग्रामीण स्वच्छ शौचालय निर्माण, सूक्ष्म लघु उद्यम उद्योगों की स्थापना में उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है, ध्यान रखना, ठीक है। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण और शहरी के अंतर्गत आवास निर्माण, कौमा ग्रामीण स्वच्छ शौचालय निर्माण और सूक्ष्म लघु मध्यम उद्योगों की स्थापना में यूपी पहले नंबर पे है भैया, ध्यान रखना। वही सब जानकारी इंग्लिश में लिखी हुई है, आप यहां देख सकते हो। कोरोना से बचाव के लिए वैक्सीन वैक्सीनेशन के 39.20 करोड़ से अधिक डोज लगाने वाला देश में यूपी पहले स्थान पर है। कोरोना के दो डोज लगे थे ना, एक तो पहला डोज लगा था, दूसरा जो है उसका बूस्टर लगा था। तो कोरोना के सबसे ज़्यादा जो डोज हमने लगाए हैं पूरे भारत में, ध्यान रखना कितने लोग, कितने डोज लगाए हैं, 39.20 करोड़, ठीक है। हाँ, इतने हमने डोज लगाए हैं कोरोना के, और कोरोना वैक्सीनेशन के मामले में यूपी भारत में पहले नंबर पे है। आगे देखो भाई, अच्छा, आगे चिकित्सा शिक्षण संस्थान स्थापित कर संचालित करने वाला यूपी देश का अग्रणी राज्य बन गया है, ध्यान रखना। Uttar Pradesh has become the leading state in the country to establish and run medical educational institute. इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि यूपी सरकार ने घोषणा की थी अपने बजट में, जो है जो उससे पहले का बजट था उसमें घोषणा की थी कि हम हर डिस्ट्रिक्ट में एक मेडिकल कॉलेज खोलेंगे, है ना, one district one medical college, इस तरीके से योजना आई थी। और उसके अंतर्गत अब चूंकि हर जिले में खोला जाएगा यार, तो पचहत्तर जिले हैं तो हर जिले में हो जाएगा, तो ऑब्वियस बात है कि जो है चिकित्सा शिक्षण संस्थानों की संख्या बहुत ज़्यादा हो जाएगी। अगला देखिए, स्टेट्स स्टार्टअप रैंकिंग फ्रेमवर्क 2022 में उत्तर प्रदेश को श्रेणी ए, श्रेणी ए का मतलब क्या होता है, ऐसे राज्य जिनकी जनसंख्या एक करोड़ से अधिक हो, में प्रदर्शन में लीडर की श्रेणी में रखा गया है। यानी ए श्रेणी के जो राज्य हैं उनमें यूपी का प्रदर्शन सबसे बेहतर है, लीडर की श्रेणी में उसको रखा गया है, ठीक है। आगे देखो, उत्तर प्रदेश कौशल विकास नीति को लागू करवाने वाला देश का पहला राज्य बन गया है, ठीक है। Uttar Pradesh has become the first state in the country to implement the skill development policy. यानी प्रॉपर जो है हम स्किल डेवलपमेंट पे ध्यान देंगे, क्योंकि हर व्यक्ति को सरकारी नौकरी नहीं दी जा सकती, तो स्किल उसके अंदर कोई डेवलप कर देंगे जिससे वह अपना कोई काम कर सके या हाथ का कारीगर बन जाएगा, तो आराम से उसकी ज़िंदगी बढ़िया कटेगी।
आगे देखिए भाई, आगे है मनरेगा। मनरेगा जानते हैं ना, महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी अधिनियम 2009 में ये नाम रखा गया था। इससे पहले इसका जो नाम था वो नरेगा था, ठीक है। हाँ, तो मनरेगा योजना के अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2022-2023 में अब तक उत्तर प्रदेश में छब्बीस लाख उनतीस हजार मानव दिवस सृजित कर उत्तर प्रदेश देश में पहले स्थान पर है, ठीक है। ये डेटा सीधे सीधे पेपर में पूछा जाता है भाई, इस तरीके का जो डेटा होता है ना ये डायरेक्टली पेपर में आपको मिलेगा सीधे सीधे, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। सीधे सीधे याद रखना है कि मनरेगा के मामले में हमने कितने दिवस सृजित किए, छब्बीस लाख उनतीस हज़ार मानव दिवस सृजित किए हैं और इसके साथ यूपी बन गया है पहले रैंक पर पूरे इंडिया में, ठीक है। प्रदेश में निर्गत जीएसटी पंजीयन की कुल संख्या के मामले में उत्तर प्रदेश देश में पहले स्थान पर है, ध्यान रखना, सीधे सीधे पहले नंबर पे है जीएसटी पंजीयन यानी जीएसटी रजिस्ट्रेशन के मामले में यूपी का भारत में पहला स्थान है। यार सीधी सी बात है, आबादी ज़्यादा है तो लोग ज़्यादा बिजनेस करेंगे, ज़्यादा बिजनेस करेंगे तो जीएसटी का रजिस्ट्रेशन भी ज़्यादा होगा। नॉर्मल सा लॉजिक है, आप इसे लगा सकते हो। उत्तर प्रदेश को तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ राज्य श्रेणी में देश में पहला स्थान प्राप्त हुआ है, ठीक है। तो जल पुरस्कारों में भी जो है हम बढ़िया कर रहे हैं, यूपी जो है बढ़िया कर रहा है भाई, ध्यान रखना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखें, उत्तर प्रदेश सरकार 2 फरवरी 2020 से प्रत्येक सप्ताह प्राथमिक और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर मुख्यमंत्री आरोग्य स्वास्थ्य मेला आयोजित कर रही है। इस प्रकार की पहल करने वाला यूपी देश का पहला राज्य है, ठीक है। तो 2 फरवरी 2020 से हर सप्ताह में क्या होता है, हर सप्ताह स्वास्थ्य केंद्र पर मुख्यमंत्री आरोग्य स्वास्थ्य मेला लगता है और ऐसा करने वाला यूपी पहला राज्य है। <clears throat> अगला देखिए, केंद्र सरकार के आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश 2022-2023 में सरकारी पोर्टल जेम, ठीक है ना, जेम से सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के बीच वस्तुओं और सेवाओं का सबसे बड़ा खरीदार के रूप में उभरा है। जेम का मतलब है गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस, ध्यान रखना। जेम का मतलब क्या है, गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस। तो जेम पर सभी राज्यों और केंद्रों के बीच वस्तुओं और सेवाओं के सबसे बड़े खरीदार के रूप में निकल के आया है जेम पोर्टल पे अपना यूपी। गर्व होना चाहिए भाई हमें। आगे देखो, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के क्रियान्वयन में देश में पहला स्थान यूपी का है। देश में एथेनॉल के उत्पादन व आपूर्ति करने में यूपी का पहला स्थान। देखिए एथेनॉल ब्लेंडिंग ये बहुत इंपॉर्टेंट है यार, इसको ध्यान रखना, ठीक है। एथेनॉल जो ब्लेंडिंग है ये सरकार की प्रायोरिटी में है, क्योंकि पेट्रोल जो है धीरे धीरे ख़त्म ही होगा और उससे पॉल्यूशन भी होता है। तो अब हम क्या कर रहे हैं, हमने ई ट्वेंटी का जो टारगेट था इसको पूरा कर दिया है, ठीक है। यानी पेट्रोल में ट्वेंटी परसेंट एथेनॉल ब्लेंडिंग का जो टारगेट था हम अचीव कर चुके हैं, इसको और आगे बढ़ाएंगे हम लोग, ठीक है। एथेनॉल बेसिकली कहाँ से बनती है, तो गन्ने से बनती है, ध्यान रखना। गन्ना और चीनी के उत्पादन में यूपी का पहला स्थान है, ठीक है, हम लोग पढ़ चुके हैं, जानते हैं।
2022 में घरेलू पर्यटक यात्राओं की संख्या में उत्तर प्रदेश सर्वाधिक पर्यटक आगमन वाला देश है, यानी सबसे ज़्यादा टूरिस्ट अराइवल जो हुआ है ईयर 2022 में, ठीक है, ये डोमेस्टिक अगर टूरिस्ट की बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा यूपी में आए हैं, ध्यान रखना। घरेलू पर्यटक यानी भारत के भीतर जो पर्यटक यात्रा कर रहे हैं उनमें सबसे ज़्यादा लोग कहाँ आए हैं, यूपी में आए हैं। और ये तो अब और बढ़ेगा भैया, राम मंदिर बन गया यार, राम मंदिर बन गया, ठीक है, राम मंदिर बन गया। अभी मैं उस दिन एक डेटा देख रहा था तो उसमें मैंने पढ़ा कि 11 दिनों में जो है 25 लाख लोग जा चुके हैं अब तक अयोध्या राम मंदिर देखने, तो अभी तो और बढ़ेगा ये, आप देखना 2023 का डेटा आएगा और ज़्यादा बढ़ेगा। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो एनसीआरबी की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार 2022 में महिलाओं के खिलाफ अपराधों के मामले में इसने 70.8% पर देश में सबसे अधिक सजा दर दर्ज की है। यानी महिलाओं के खिलाफ अगर कोई यूपी में क्राइम होता है तो उसको सजा भी मिलती है, ऐसा परसेप्शन सेट किया है यूपी ने, और ये सबसे ज़्यादा सजा दर वाला राज्य बन गया है जहां पर महिलाओं के खिलाफ अपराधों में सबसे ज़्यादा सजा दी गई है, याद रखना, ठीक है। आगे देखिए, <clears throat> उत्तर प्रदेश ने 2022 में लगातार दूसरे वर्ष ई प्रोसिक्यूशन पोर्टल के माध्यम से मामलों के निपटान और प्रविष्टि के मामले में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। उत्तर प्रदेश देश के पहले अमृत सरोवर का घर बन गया है जिसका उद्घाटन रामपुर जिले में किया गया था। ध्यान रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत का पहला अमृत सरोवर, भारत का पहला अमृत सरोवर रामपुर जिले में खोला गया था। गांव है उसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा है अभी, वहां पर खोला गया था और इस तरीके से अमृत सरोवर यूपी से स्टार्ट हुआ, इसीलिए इसे कहा जाता है पहले अमृत सरोवर का घर, रामपुर उत्तर प्रदेश में, ठीक है। आगे देखिए, जेवर में बन रहे इंटरनेशनल एयरपोर्ट के पूरे होने के बाद उत्तर प्रदेश में 5 इंटरनेशनल एयरपोर्ट हो जाएंगे और ऐसा 5 इंटरनेशनल एयरपोर्ट वाला यूपी भारत का पहला राज्य होगा, ठीक है। सबसे ज़्यादा एक्सप्रेसवे की संख्या भी हमारे यहीं पर है, सबसे लंबा एक्सप्रेसवे भी हमारे यहाँ पर बनना है गंगा। तो यार यूपी में धनाधन विकास हो रहा है भाई, मानना पड़ेगा यार, बाबा जी ने एकदम उड़ा के रख दिया सब कुछ। आगे देखो, S O I C dot in की रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश की जीडीपी में 9.2 हिस्सेदारी के साथ भारत की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, ध्यान रखना, ठीक है। उत्तर प्रदेश देश की जीडीपी में 9.2% की हिस्सेदारी रखती है। मैंने इसमें आपको जो पहला जो है वो भी बताया था, आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए कि देश की जीडीपी में सबसे ज़्यादा योगदान किसका है, ठीक है। और सेकंड नंबर पे आता है भैया अपना उत्तर प्रदेश, कितना योगदान दे रहा है, 9.2, ठीक है। हाँ, थर्ड नंबर पे मैं आपको बताता हूँ, थर्ड नंबर पे है तमिलनाडु, ध्यान रखना 9.1 के साथ। आप मुझे फर्स्ट कमेंट करके बताओ कि देश की जीडीपी में सबसे ज़्यादा योगदान कौन दे रहा है। दो ऑप्शन देता हूँ आपको, गुजरात और महाराष्ट्र, कमेंट करके बताना, ठीक है।
आगे बताइए, आगे देखो, स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 के अनुसार उत्तर प्रदेश भारत में नौवां सबसे स्वच्छ राज्य है। यार बस इसी में थोड़ा सुधार करना बाकी है। गंदगी लोग यार कुछ ज़्यादा ही करते हैं यार। एक तो यूपी वालों की सबसे बड़ी समस्या है यार, वो तम्बाकू गुटखा बहुत खाते हैं और बस यहाँ पीक वहाँ पीक सब दीवार लाल लाल कर डालते हैं, ये समस्या है भाई। इसीलिए यार ये रैंक हमारा थोड़ा नीचे रह गया है। इसमें भी बाबा जी को जो है कुछ करना चाहिए यार, जिससे साफ सफाई पर भी लोग ज़्यादा ध्यान दें। लेकिन हाँ, जैसे ये बात मैं ज़रूर कहूँगा कि रेलवे स्टेशन जो है भाई, वो तो वाकई में मानना पड़ेगा कि मोदी जी की अपील का लोगों में असर होता है। स्वच्छ भारत अभियान के बाद रेलवे स्टेशन तो ऐसे ऐसे चकाचक हैं भाई। मेरा जैसे मेरा जो स्टेशन है कासगंज जंक्शन, पूरा तोड़ के दोबारा बनाया जा रहा है और इतना शानदार बनाया जा रहा है भाई, मानना पड़ेगा। और वाकई में इतने साफ सुथरे रहने लगे हैं स्टेशन के, देख करके लगता है कि हाँ मतलब साफ सफाई दिखती है, मतलब दिखता है यार। आगे देखो, स्मार्ट सिटी मिशन के तहत उत्तर प्रदेश के 10 शहर आगरा, अलीगढ़, बरेली, झांसी, कानपुर, लखनऊ, मुरादाबाद, प्रयागराज, सहारनपुर और वाराणसी शामिल हैं। स्मार्ट सिटी मिशन में यूपी के 10 शहर शामिल है। ध्यान रखना, इस तरीके से सवाल आ जाएगा, इनमें से कौन सा शहर शामिल नहीं है स्मार्ट सिटी में, तो इन 10 को याद कर लो, आगरा, अलीगढ़, बरेली, झांसी, कानपुर, लखनऊ, मुरादाबाद, प्रयागराज, सहारनपुर और वाराणसी। इनके अलावा जो आ जाएगा वो स्मार्ट सिटी नहीं है। मान लो हमारा बेचारा कासगंज ही आ गया तो नहीं है यार, क्या करें, गरीब है कासगंज यार। चलो, नीति आयोग की बहु, नीति आयोग की राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक प्रगति समीक्षा 2023 रिपोर्ट के अनुसार कुल जनसंख्या का प्रतिशत जो बहुआयामों, जो बहुआयामी रूप से गरीब है के मामले में यूपी का देश में चौथा स्थान है। यानी गरीबों के मामले में हम चौथे नंबर पे हैं, ठीक है, पहले नंबर पे नहीं है। सबसे ज़्यादा गरीब हमारे यहाँ पे नहीं है, लेकिन गरीबी के मामले में हम चौथे नंबर पे आते हैं। और ऑब्वियस बात है, आबादी ज़्यादा है तो गरीबों की संख्या भी हमारे यहाँ पे ज़्यादा है। आगे देखो, 2020-21 के कोविड वर्ष के लिए नीति आयोग के वार्षिक स्वास्थ्य सूचकांक में उत्तर प्रदेश बड़े राज्यों में 18वें स्थान पर है, ध्यान रखिएगा। आगे देखेंगे, नीति आयोग द्वारा 7 दिसंबर 2023 को घोषित एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम में पहली डेल्टा रैंकिंग में उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी जिले का कौशाम्बी, कौशाम्बी जिले का मतलब कौशाम्बी जिले को पूरे भारत में, मतलब कौशाम्बी जिले का जो कौशाम्बी ब्लॉक है उसको पूरे भारत में दूसरा स्थान मिला है, ध्यान रखना, दूसरा पूरे भारत में, तो फिर अच्छी बात है हमारे लिए, ठीक है। <clears throat> N I R Y A T की रिपोर्ट के अनुसार व्यापार के वार्षिक विश्लेषण के लिए राष्ट्रीय आयात निर्यात रिकॉर्ड अप्रैल से अक्टूबर 2023 के आंकड़ों के आधार पर उत्तर प्रदेश 2.58 बिलियन डॉलर के निर्यात मूल्य और 16.65% की हिस्सेदारी के साथ दूसरे स्थान पर है, ध्यान रखिएगा। आगे देखिए, विज्ञान और पर्यावरण केंद्र द्वारा जारी भारत के पर्यावरण की स्थिति 2023 रिपोर्ट में उत्तर प्रदेश 16वें स्थान पर है।
भारत न्याय रिपोर्ट 2022 में उत्तर प्रदेश राज्य ने पुलिस, न्यायपालिका, जेल और कानूनी सहायता जैसे न्याय वितरण के मामले में एक करोड़ से अधिक आबादी वाले अठारह बड़े और मध्यम राज्यों में अठारहवें स्थान पर आता है। ठीक है, हाँ, भारत न्याय रिपोर्ट में उत्तर प्रदेश ने पुलिस में भी काम किया है, न्यायपालिका में भी काम किया है, जेल और कानूनी सुधार जैसे मामलों में जो एक करोड़ से अधिक आबादी वाले जो अठारह राज्य हैं उनमें सबसे नीचे है यार। अठारह बड़े हैं और अठारह पे ही हमें यार, बताओ, शर्म आनी चाहिए इसकी तो। चलिए आगे देखो, भारत विनिर्माण नवाचार सूचकांक 2021-22 में उत्तर प्रदेश चौदहवें स्थान पर है। राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 21-22 की रिपोर्ट में उत्तर प्रदेश को उनचास में उनचास के स्कोर के साथ कंटेंडर की श्रेणी में रखा गया है। ठीक है, आगे देखिए, सीबीआरबी और क्रेडाई की रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश ने राष्ट्रीय एमएसएमई परिदृश्य में 9% की हिस्सेदारी रखते हुए तीसरा स्थान हासिल किया है। एमएसएमई को हम लोग बढ़ा रहे हैं। ठीक है, आगे देखो, ग्लोबल फिशरीज कॉन्फ्रेंस 2023 में उत्तर प्रदेश को सर्वश्रेष्ठ राज्य अंतर्देशीय मत्स्य पालन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ठीक है, सर्वश्रेष्ठ राज्य यूपी किसमें? अंतर्देशीय मत्स्य पालन क्षेत्र में, इसके लिए हमें सम्मान मिला है। इंडिया स्मार्ट सिटीज अवार्ड प्रतियोगिता 2022 में बेस्ट स्टेट अवार्ड कैटेगरी में यूपी और राजस्थान को संयुक्त रूप से तीसरा स्थान मिला। आगे देखो, पीएम आगे है पीएम आवास योजना शहरी लाभार्थी पुरस्कारों में उत्तर प्रदेश को लगातार तीसरी बार पहला स्थान प्राप्त हुआ है। वर्ष 2022 के भारत में मृत्युदंड वार्षिक सांख्यिकी रिपोर्ट के अनुसार मृत्यु की सजा पाए लोगों की सबसे अधिक संख्या यूपी में थी, ध्यान रखना। ठीक है, यानी मृत्युदंड की सजा पाए लोगों की सबसे ज़्यादा संख्या, जिनको डेथ पेनल्टी दी गई है, उनकी सबसे ज़्यादा संख्या यूपी में है। ठीक है, इसका लॉजिक सिंपल सा ये है कि यूपी बहुत बड़ा है और यूपी के लोग हरामी भी हैं, क्राइम बहुत करते हैं, ठीक है, मार डालते हैं एक दूसरे को, तो फिर उन्हें फांसी की सज़ा होती है। इसी वजह से हम डेथ पेनल्टी पाए लोगों के मामले में सबसे पहले नंबर पे हैं और करीब करीब सौ लोगों को डेथ पेनल्टी मिल चुकी है यूपी में पिछले साल। ठीक, तो इसलिए आगे देखें, आगे है क्रॉस डिपेंडेंसी इनिशिएटिव द्वारा जारी 2023 सकल घरेलू जलवायु जोखिम आकलन के अनुसार नौ भारतीय राज्य जलवायु परिवर्तन के खतरों के परिणाम स्वरूप निर्मित पर्यावरण को नुकसान पहुँचाने वाले विश्व के 50 क्षेत्रों में से एक है। इस रिपोर्ट में यूपी की रैंकिंग 25वीं है, यानी पर्यावरण की भी खूब पिलाई कर रहा है यूपी, मानना पड़ेगा। पिलाई मतलब ऐसे तैसी कर रहा है, ये मत सोच लेना बढ़िया कर रहा है भाई। दुनिया के 50 क्षेत्रों में से 25वां नाम हमारा है यार, तो मतलब यूपी इस मामले में यार थोड़ा सा खराब है, थोड़ा सुधार कर रही है भाई। उत्तर प्रदेश तीसरे स्थान पर है जिसने लगभग 88 लाख पासपोर्ट जारी किए हैं। 2023 में राज्य की अनुमानित जनसंख्या की तुलना में जारी किए गए पासपोर्ट के मामले में केरल 30 परसेंट के साथ एक बार शीर्ष स्थान पर है।
ठीक है, हाँ, तो सबसे ज़्यादा पासपोर्ट जारी किए हैं केरल ने और यूपी का स्थान है तीसरा, ध्यान रखना पासपोर्ट जारी करने में। आगे देखो, उच्च शिक्षा पर आधारित अखिल भारतीय सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक कॉलेज हैं। यूपी में सबसे ज़्यादा कॉलेज हैं कितने हैं? 8,375 कॉलेज हैं भाई। ठीक, आगे देखो, उच्च शिक्षा पर अखिल भारतीय सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार 69.73 लाख छात्र नामांकन के साथ उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है। आगे देखिए, बुनियादी पशुपालन आंकड़े 2023 के अनुसार उत्तर प्रदेश दूध और मांस के उत्पादन में पहले नंबर पे है, ध्यान रखना। ये जो दूध का उत्पादन है ना, इसमें यूपी पहले नंबर पे आता है, ये बजट में हमने दावा किया है, ठीक है। और एनिमल हस्बेंड्री की रिपोर्ट के अनुसार राजस्थान नंबर एक है दूध के उत्पादन में, जरूर ध्यान रखना। कर्नाटक में 12 से 16 जनवरी 2023 तक आयोजित 26 राष्ट्रीय युवा उत्सव में उत्तर प्रदेश के लोकगीत की टीम ने पहला स्थान प्राप्त करके स्वर्ण पदक हासिल किया, ठीक है। और इसी के साथ ये हो गया हमारा कंप्लीट। ध्यान रखना भैया, अच्छे से इसको रिवाइज कर लेना, चाहे एग्जाम दे रहे हो PCS का या फिर एग्जाम दे रहे हो BEO का या फिर RO ARO का, ठीक है। कोई भी एग्जाम आप दे रहे हैं यूपी का या फिर यूपी ट्रिपल एस सी का कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, तो भाई इसके लिए बस एक ही ट्रस्टेबल सोर्स है करंट अफेयर और जीके के लिए, वो है स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज। हमको फॉलो करिए, पेपर में आग लगा देंगे, टेंशन मत लेना। कैसा भी पेपर आ जाए, इजी आ जाए, मॉडरेट आ जाए, टफ आ जाए, हम सब में एक्सपर्ट आपको करवाएंगे, टेंशन की कोई बात नहीं है। अच्छे से तैयारी करते रहिए, मेहनत करते रहिए। कोई भी डाउट हो तो कमेंट के माध्यम से पूछिए साथियों। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।